Hello everybody, welcome to my channel. आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरह आप बहुत ही आसानी से कुर्ती के चाक बना सकते हैं। तो अगर आप बिगिनर हैं और आपने अभी सिलाई शुरू की है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें और इस तरह आप अपने चाक को बहुत ही आसानी से सफाई से बना पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो ये है मेरी कुर्ती का कपड़ा और ये है साइड का हिस्सा, ये खुला वाला भाग जहाँ पे कि हम अपना चाक बनाएंगे। तो ये है हिप्स पॉइंट, जो हम हिप्स का मेजरमेंट लेते हैं वो है ये। फिर ऊपर की तरफ कमर और बर्स्ट पॉइंट है। तो सबसे पहले हम अपने हिप्स पॉइंट से लेके ये जो आगे का बचा हुआ हिस्सा है इसे नाप लेंगे। तो ये मेरा दो इंच है, तो नीचे भी हम एग्जैक्ट दो इंच का निशान लगा देंगे। और अब इन दोनों पॉइंट्स को हम मिला के एक स्ट्रेट लाइन खींच लेंगे। अब ये देखिए, ये जो लाइन है यहाँ से हमें फोल्ड लेना है। तो ये जो गैप है ये काफ़ी ज़्यादा है, दो इंच का, तो जो फोल्ड होगा वो काफ़ी बड़ा फोल्ड बनेगा, मोटा फोल्ड बनेगा, तो जो कि चाक के लिए खूबसूरत नहीं लगेगा, अच्छा नहीं लगेगा। तो हम इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देते हैं। तो आधा इंच करीब कपड़ा मैंने यहाँ से कम कर दिया है। तो ये देखिए, अब इस बचे कपड़े को हम फोल्ड करेंगे। तो ये देखिए, पहला फोल्ड हमें लाइन तक लाना है, ये देखिए इस तरह, और दूसरा फोल्ड इस लाइन से जस्ट आगे तक का ले जाना है। तो बहुत ही आसान है, आपने देख लिया। और अब हम इसे पिन कर देंगे। तो इस तरह हमें डबल फोल्ड लेना है और पिन कर देना है। अगर आप बिगनर हैं तो पिन का यूज़ ज़रूर करें, इससे आपका काम काफ़ी आसान हो जाता है और साफ़ सुथरा रिजल्ट आता है। अब इसी तरह हमें दूसरी तरफ भी डबल फोल्ड लेके पिन करना है। सेम इसी तरह हमने फोल्ड देना है दोनों तरफ। तो ये देखिए, हमने दूसरी तरफ भी पिन लगा दिए हैं फोल्ड करके, और ये कुछ इस तरह लग रहा है। कुर्ती के दोनों तरफ हमने फोल्ड करके पिन लगा दिए हैं। अब हम सिलाई देंगे। तो सिलाई हम पहले एक तरफ से शुरू करेंगे, ऊपर तक जाएंगे, हिप्स पॉइंट से हम आधा इंच ऊपर जाएंगे और फिर दूसरी तरफ आ जाएंगे इस तरफ, और यहाँ से फिर हम स्ट्रेट नीचे आ जाएंगे और सिलाई को पूरा करेंगे। तो ये देखिए, मैं एक तरफ से सिलाई शुरू कर रही हूँ और बिल्कुल साइड साइड में मैं सिलाई दे रही हूँ। पिन हटाते जाएँ। तो इन पिन्स को आप हटाते जाएँ और साइड साइड में सिलाई देते जाएँ। अब हम ऊपर की तरफ हिप्स पॉइंट पे पहुँच गए हैं। यहाँ से हम आधा इंच ऊपर सिलाई ले जाएँगे अपना और अब दूसरी तरफ मुड़ जाएँगे इस तरह। ये देखिए, बिल्कुल सीधी लाइन में हमें दूसरी तरफ आ जाना है और अब हम दूसरी तरफ भी सेम उसी तरह साइड साइड में सिलाई दे देंगे। ये देखिए, यहाँ हमारी सिलाई नीचे तक आ गई है, इसे हम यहाँ ख़त्म करेंगे। और ये देखिए, ये हमारी सिलाई कुछ इस तरह लग रही है। ये देखिए, ये है ऊपर का भाग। और इसी तरह हम अपनी कुर्ती का दूसरा साइड भी पूरा कर लेंगे। ये देखिए, हमने यहाँ पे सिलाई दे दी है और हमारी सिलाई कुछ इस तरह लग रही है। ये देखिए, सीधी तरफ से ये कुछ इस तरह लगेगी। इसी तरह हमने सेम दूसरी तरफ भी सिलाई दे दी है। दोनों तरफ के चाक पूरे हो गए हैं और नीचे की तरफ हमने डेढ़ इंच का कपड़ा फोल्ड करके कुर्ती को पूरा कर दिया है। अब हम इस कुर्ती को सीधा कर लेते हैं। मैं आपको सीधी तरफ से दिखाती हूँ कुर्ती किस तरह लग रही है। ये देखिए, कुर्ती का चाक पूरा हो चुका है। इस पे आप अच्छे से प्रेस कर दीजिए और इस तरह आपका कुर्ती का दोनों तरफ का चाक तैयार है बहुत ही आसान तरीके से। ये देखिए, ये है हमारे चाक का क्लोजर लुक। इसे आप पास से देख सकते हैं। और इस तरह आप अपनी कुर्ती का चाक बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलूँगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।